हेलो दोस्तों, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत आपका एक बार फिर से मैं कर रहा हूं Jeevan Utsah News पर। और जैसा आप जानते हैं, Jeevan Utsah News एक ऐसा मंच है जो एक आम आदमी को अपनी पहचान या अपनी आवाज़ कहीं पहुंचाने के लिए कार्य करता है। दोस्तों, इस ऑर्गेनाइजेशन का जो सबसे बेहतरीन पहलू है वो ये है कि हम्म, आप शायद सोचेंगे कि मैं पर्सनली तारीफ कर रहा हूं, लेकिन नहीं, मैं आपको अपने दिल की बात बता रहा हूं कि इसका जो सबसे बड़ा पहलू है वो ये है कि आम आदमी इस चैनल के साथ कनेक्टेड है और अगर उसको लगता है कि उसकी समस्या का कहीं समाधान नहीं हो रहा है तो वह Jeevan Utsah के माध्यम से अपनी बात उन अधिकारियों, प्रशासन तक पहुंचाने का प्रयास करता है। दोस्तों, इस बार पंचायत के इलेक्शंस जैसे कि चल रहे हैं, आप सब लोगों के पास बहुत सारे युवा, योग्य, कर्मठ, मधुरभाषी और ऐसे ऐसे उम्मीदवार आ रहे होंगे जो कि हमने पहली बार देखे हैं। इतने युवा, इतने कर्मठ, इतने मृदुभाषी, इतने साहसी, इतने ईमानदार, इतने कर्मठ, ये जो शब्द आप सुन रहे हैं, इन शब्दों के मायने जिन लोगों को पता तक नहीं है वह लोग भी यही स्लोगन लिख के आपके पास आ रहे होंगे। चलो अच्छी बात है, स्वतंत्रता का अधिकार है हर व्यक्ति को, हर व्यक्ति अपने लिए कुछ भी यूज कर सकता है, किंतु ये आपको तय करना है कि वो कितने योग्य हैं, कितने कर्मठ हैं, कितने मृदुभाषी हैं, कितने सक्षम हैं, कितने ईमानदार हैं, कितने कर्मठ हैं। ये बातें आप तय करेंगे, क्योंकि देखिए, जब मैं अपना सर्टिफिकेट खुद दे दूं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन आप किसी के बारे में क्या आंकते हैं, क्या जानते हैं, ये सबसे बड़ी बात होती है। हालांकि कोई व्यक्ति अपने लिए कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता है और अपने बारे में कभी आदमी को कमजोर सोचना भी नहीं चाहिए, लेकिन अब क्योंकि ये बात जो आ रही है वो उन प्रतिनिधियों की आ रही है जो प्रतिनिधि आपके क्षेत्र का विकास करेंगे, तो ऐसे में जब आपके क्षेत्र का विकास करने के लिए लोग आ रहे हैं तो उनके अंदर क्या-क्या योग्यताएं हैं, वो योग्यताएं आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहले आपको उन लोगों के अंदर ये बात जरूर देखनी है कि वो लोग कितने विजनरी हैं, कितने भविष्यवादी हैं या कितने भविष्य देखने वाले हैं। देखिए, बिना तजुर्बे के आप भविष्य को नहीं देख सकते, इस बात को तो आप भी मानेंगे। और तजुर्बा आता है व्यक्ति के कार्य करने से, उसके फेलियर होने से। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि युवा लोग मेहनती नहीं होते हैं, सभी मेहनती होते हैं, लेकिन जब तक व्यक्ति घिसेगा नहीं, जब तक आदमी ने धक्के नहीं खाए होंगे, तब तक व्यक्ति कभी भी उस तरह की योग्यता नहीं साबित कर सकता जो समाज को चलाने के लिए करनी पड़ती है।
योग्यता होना एक अपनी जगह है, लेकिन एक परिवार का, एक परिवार के साथ साथ में एक गांव का, एक पंचायत का प्रतिनिधित्व करना कोई बच्चों का खेल नहीं है। मैं आपको इसका एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए दो लोगों में कोई लड़ाई हो जाती है, तो जो व्यक्ति उन लड़ाई को सुलझाने का प्रयास कर रहा है, उस व्यक्ति के पास कितनी कन्विंसिंग पावर है, कितनी कैपेबिलिटी है, कितना उसके अंदर दम है उन लोगों को सेटिस्फाइड करवा देना कि वो जो लड़ाई कर रहे हैं वो गलत है और उसको उससे निकलना चाहिए। ये हर व्यक्ति नहीं कर सकता। और प्रधानों का कार्य केवल डंगे लगवाना, नालियां बनवाना, रोड बनवाना नहीं है, केवल सुविधाएं देना नहीं, वो तो एक पैसा है जो किसी ठेकेदार के माध्यम से या किसी व्यक्ति के माध्यम से करवाया जाता है। ये बात अलग है कि ठेकेदार खुद ही प्रधान बने हुए होते हैं क्योंकि उनको पता है कि फाइनेंशियल इन्वॉल्वमेंट की वजह से उनका फायदा हो जाएगा। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि आपके उम्मीदवार के अंदर आप क्या देख रहे हैं, इसको कौन तय करेगा? क्या उनका ये लिख देना कि वो कर्मठ हैं, युवा हैं, मृदुभाषी हैं, योग्य हैं, मेहनती हैं, क्या ये सफिशिएंट है? शायद नहीं। आप चेक कीजिए कि वो लोगों के अंदर कितना प्रतिनिधित्व करने की क्षमता है। अब ये कैसे चेक करेंगे आप? ये चेक करने के लिए आपके पास कोई पैरामीटर तो है नहीं, तो मैं आपको वो पैरामीटर बताना चाहता हूं। वो पैरामीटर है उनका बैकग्राउंड, उनका पास्ट का जो चार पांच सालों का जो कार्य करने का समाज के लिए जो दायरा है। आप अगर इस पैरामीटर से देखेंगे तो 70% जो लोग हैं वो ऑटोमेटिकली आपके पैरामीटर से बाहर हो जाएंगे और ये तय हो जाएगा कि वो लोग चुनाव लड़ने योग्य नहीं है। ये बात अलग है कि चुनाव लड़ना सबका अधिकार है, इसलिए सभी लड़ सकते हैं, किंतु व्यक्तिगत पैरामीटर के ऊपर अगर हम आंकेंगे तो पिछले चार पांच सालों में उनकी आप कुछ चीजें चेक कीजिए, उन्होंने समाज में कितना योगदान दिया है, अपने गांव में किसी कार्य में कितना योगदान दिया है, गांव में कोई मुसीबत आ गई थी तो उस व्यक्ति ने कितना बड़ा योगदान दिया है उस कार्य में। ये सब चीजें जब आप चेक करेंगे तो आपको अपने आप पता चल जाएगा कि वो सोशल व्यक्ति है या केवल अपना टाइम पास करने के लिए आया है या फिर अपनी बेरोजगारी दूर करने के लिए आया है। तो दोस्तों, आप चुनावों में बिल्कुल भी ये भाई भतीजावाद वाली पॉलिसी ना अपनाएं। हो सकता है कि इस भाई भतीजावाद पॉलिसी से एक आध दो लोगों को फायदा होता होगा, लेकिन पूरे समाज को फायदा नहीं हो सकता है। पूरे समाज को फायदा करने के लिए आपको योग्य, सचमुच में ही योग्य लोगों को सामने लाना पड़ेगा, जिनके पास तजुर्बा हो, जो अच्छा कम्युनिकेशन करना जानते हो, जो अपनी बात रखना जानते हो। जो व्यक्ति अपनी बात नहीं रखना जानता उस व्यक्ति को आप एक प्रतिनिधि के रूप में बना भी देंगे तो साहब क्या बनाएंगे? एक ठेकेदार बना सकते हैं आप, इससे ज्यादा कुछ नहीं बना सकते। वो केवल और केवल जो कार्य होते हैं पंचायतों में उनमें ठेके का कार्य कर सकता है। आप देखेंगे साल दो साल में उसके बाद दो तीन ट्रैक्टर होंगे और उसके पास अपना ठेकेदारी का सारा मटेरियल होगा और बस वो इधर से उठा के इधर और इधर से उठा कर इधर करके पांच साल पूरे कर लेगा और फिर आपको निराशा होगी। आप फिर देखेंगे कि हमने एक ऐसे आदमी को प्रधान बना दिया जिस आदमी के पास कोई योग्यता नहीं थी। तो जरूरी है कि समाज में उठने वाला व्यक्ति, बैठने वाला व्यक्ति, समाज के सुख दुख में खड़े होने वाला व्यक्ति, जो लोगों को समझा भी सकता हो, लोगों को साथ लेकर भी चलता हो, जो भाई भतीजावाद की पॉलिसी से अलग हो, जो स्पष्टवादी हो, ऐसे लोगों को चुनिए प्लीज। पंचायतों में जिस तरह से भ्रष्टाचार के मुद्दे सामने आ रहे थे और आगे भी आते रहेंगे, मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि अगर आप अच्छे कैंडिडेट्स को चुनेंगे तो आपके गांव का भला भी होगा, आपके समाज का भला भी होगा, आपके देश का भला भी होगा। मुझे पक्का विश्वास है कि आप अच्छे लोगों को इस बार चुन के लाएंगे, जो लोग वाकई में ही योग्य हैं, कर्मठ हैं और विश्वसनीय लोग हैं, ना कि केवल पोस्टर्स पे लिखवाने वाले लोग हैं। ऐसे लोगों को अवॉइड कीजिए और उनको ये बताइए कि साहब आप पहले पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल समाज के लिए कुछ करिए, दो चार पाँच साल मेहनत कीजिए। अगर आप अच्छी मेहनत करेंगे तो अगली बार आपको हम चुनेंगे, लेकिन इस बार बिल्कुल भी भावनात्मक रूप से किसी व्यक्ति को ना चुने जो हमारे समाज के लिए कोई ना कोई जो जो प्रेरणा देने वाला हो वो ना बन सके। तो दोस्तों, मैं फिर आपसे ये निवेदन करना चाहूँगा कि आप समझदारी से अपना वोट डालें, इसका मिसयूज ना करें और ना ही ऐसे लोगों के लिए खराब करें जो लोग अभी इसके लिए कहीं कहीं ना कहीं कैपेबल नहीं है। मैं उन सभी प्रतिनिधियों से जो चुनावों में उतरे हैं उनसे ये कहना चाहूँगा, आह्वान करना चाहूँगा कि केवल एक लालच में आकर आप अपने आप को प्रस्तुत ना करें, उससे कई बार योग्य उम्मीदवार हार जाते हैं। आप अपने आप को पहले इतना सक्षम बनाएं और उस सक्षम बनने के बाद में आप आगे चलें, समाज का प्रतिनिधित्व करें तो समाज को बहुत खुशी होगी। फिर भी अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी बात को रखना चाहते हैं, आपके पास एक ब्लूप्रिंट है, आपके पास एक विजन है, आपके पास गांव को डेवलप करने की एक पॉलिसी है, आपको लगता है कि आप एक बेहतर उम्मीदवार हो सकते हैं, तो आप अपनी बात रख सकते हैं हमारे प्लेटफॉर्म के माध्यम से। और मैं आपका आह्वान करता हूं कि आप आएँ, अपनी बात रखें और क्या आपकी पॉलिसीज़ हैं, क्या आपका विज़न है आपकी पंचायत को डेवलप करने के लिए, आप लोगों को बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद। आप सब लोग इसी तरह से हमारे साथ बने रहें। अगर आपको ये खबर पसंद आई हो तो आप ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबाएं ताकि सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय पे मिलते रहें। और अगर फेसबुक पे आप हमें फॉलो करते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें हमारे पेज को फॉलो करें, साथ में हमारी खबरों को शेयर भी करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये बात पहुंच सके कि आपका प्रतिनिधि इस बार कैसा होना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका।